एक पी चैनल है और यहाँ पर ये बेस एमीटर के रेस्पेक्टिव लो होना चाहिए। तो जैसे ही देखिए यहाँ पर साढ़े चार है और यहाँ पर पाँच है, क्योंकि ये ऑन हो रहा है, ये ट्रांजिस्टर ऑन हो रहा है और इसलिए यहाँ पर ये ट्रांजिस्टर भी ऑन हो जाएगा और कलेक्टर पर आपको एक 4.2 वोल्टेज ड्राइव कराएगा। मॉस्फेट के अंदर ड्रेन और सोर्स और गेट होता है, जैसे कि अभी आपने मेरे हाल ही के वीडियो में देखा होगा। यहाँ पर बी सी ई मतलब बेस कलेक्टर एमीटर का यूज़ किया गया है। सो यहाँ पर आप देखिएगा एक डबल आपको ट्रांजिस्टर यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे, दो ट्रांजिस्टर है क्योंकि दो दो सी सी, दो सौ, दो दो वी बी, दो दो ई है। हालांकि सी बहुत ज़्यादा है क्योंकि इसके पिनें बहुत सारी बना दी गई हैं। तो ये यहाँ पर
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
सो हाँ मैं यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ, आज दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ टेक्नो या फिर हम बात करें इन्फिनिक्स में जिस तरह से ट्रांजिस्टर को चार्जिंग सेक्शन में यूज़ किया जा रहा है, डबल ट्रांजिस्टर्स को यहाँ पे आप देखिए, आप देख सकते हैं इस तरह से चार चार लैग के यहाँ पे दो दो आईसीज हैं, उसके साथ में एक ट्रांजिस्टर तीन लैग का भी यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है, जिसको समझ पाना जिसको करना लोगों के लिए कठिन हो रहा है। सो हालांकि वीडियोस यूट्यूब में बहुत सारे बने हुए हैं, बट हमारा भी एक रेफरेंस वीडियो हमने सोचा है कि हमारे जितने भी सब्सक्राइबर हैं उनके लिए होना चाहिए, जो भी व्यूवर्स जो देख रहे हैं उनके लिए होना चाहिए। सो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ मीडियाटेक में आने वाले इस तरह के टेक्नो के या इन्फिनिक्स में, जैसे ये मॉडल है हॉट टेन। अगर मैं बात करूँ इस मॉडल की तो इसमें आप देखिएगा डबल चार्जिंग, डबल ट्रांजिस्टर की स्विचिंग के साथ में चार्जिंग को इनेबल किया जा रहा है और एक ट्रांजिस्टर यहाँ पे है। तो देखा जाए तो बेसिकली तीन ट्रांजिस्टरों के साथ ये टोटल सर्किट बनाया गया है। दोस्तों इस सर्किट को ईजिली तरीके से बनाया जा सकता है, बट इसकी समझ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको स्कीमेटिक नॉलेज नहीं है, अगर आप सिर्फ आईसी पे काम कर रहे हैं, अगर आप सिर्फ जंपर लगा रहे हैं, अगर आपको यूट्यूब देख कर आप काम कर रहे हैं कि किसी भी फ़ोन को आ जाने पर उसका यूट्यूब खोल कर उस मॉडल का, तो मुझे नहीं लगता है कि वो काम सक्सेस हो पाएगा। तो इसलिए आपको बट आपको जब तक जब तक स्कीमेटिक पढ़ना या उसको प्रैक्टिकली रीड करना, दोस्तों एक होता है रीड करना, एक होता है प्रैक्टिकली रीड करना। मतलब किसी भी इंस्टीट्यूट में सामने जाकर बैठ गए और सिर्फ देखते रहे तो वो होता है थ्योरिकल। उसी चीज़ को उसी इंस्टीट्यूट में उसी टीचर के सामने जब आप, आप खुद फ़ोन पे प्रैक्टिकल अटेंड करेंगे तो उसको कहते हैं प्रैक्टिकली रीड करना। सो AsiaTelecom अपने स्टूडेंट को प्रैक्टिकली प्रैक्टिकली रीड करवाता है और यही हमारी यूएसपी होती है कि हम 12 से 13 14 घंटे तक पढ़ाते हैं, जिसमें हम 6 घंटे थ्योरी और 6 घंटे प्रैक्टिकल देते हैं और हर दिन हमारा 6 घंटे थ्योरी, हर दिन 6 घंटे प्रैक्टिकल होता है। आप देखें, कंपेयर करें किसी भी इंस्टीट्यूट में आपको इतने आवर्स ऑफ वर्किंग नहीं मिलेगी। और दोस्तों यहाँ पर सबसे बेस्ट है यहाँ के टीचर्स का नॉलेज जो आपको मिलेगा और सबसे अच्छा है यहाँ के प्रैक्टिकल लैब, आपको हर एक चीज़ वो मिलेगी जो आप चाहते हैं। ऊपर से आप लाइफ टाइम बैकअप सपोर्ट के आप आप अगर इस साल के हैं तो अगले साल हर महीने हमको विजिट कर सकते हैं, उसका कोई भी चार्ज नहीं है, फीस और हॉस्टल भी फ्री है और ये सब मिलाकर इस कोर्स को आपको हम दिए दे रहे हैं। उसके साथ भी आप बहुत सारी चीज़ें हमसे पा सकते हैं। सो आप हमें कॉल कर सकते हैं, नीचे नंबर दिए हुए हैं और स्क्रीन पे भी नंबर चल रहे हैं। साथ में दोस्तों एक स्टूडेंट को चाहिए एक सिक्योरिटी कि भाई मैं जाऊँ, होता हो सकता है कि आपने हमारे कुछ फेक एक दो वीडियो देखे होंगे जो हमारे को नीचे गिराने के लिए ही बनाए गए हैं, जो कई साल पुराने और उन्हीं को री अपलोड कर करके अलग अलग चैनल पर डाला गया है। सो आप उनको देख कर भी डीमोटिवेट हो सकते हैं। सो मैं यही चाहूँगा कि आप हमारे रेगुलर डेली लाइव क्लासेस को देखिए। और दोस्तों जिनका नाम होता है ना, जो ब्रांड होते हैं, उनको खींचने के लिए बहुत सारे लोग एक टीम लग जाती है, फिर भी वो उनका कुछ नहीं कर पाती है, क्योंकि आप हमारा ज्ञान नहीं चुरा सकते हैं, आप हमारा जोश नहीं चुरा सकते हैं, आप हमको ढीला नहीं कर सकते हैं। जब तक आप अपने आप को टाइट नहीं करेंगे, आप अपने आप का नॉलेज नहीं बढ़ाएंगे, आप हमारे बराबर कभी नहीं आ सकते। यही मैं लोगों से कहना चाहता हूँ। सो दोस्तों आइए आज हम इसको समझते हैं और समझ कर अच्छा, और जैसे कि मैं कह रहा था कि अगर किसी को सिक्योरिटी चाहिए तो मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी लोगों को कहना चाहता हूँ कि जो भी हमारे पास आएगा उसको चार दिन, जैसे हम बोलते हैं ना दो दिन का बैकअप, क्या हमें दो दिन की डेमो क्लास मिलेगी, क्या तीन दिन का हम आपको समझेंगे, देखेंगे आप कितना घंटे प्रैक्टिकल कराते हैं, क्या हमें कुछ करने मिले। आप तीन दिन नहीं, आप चार दिन प्रैक्टिकल करके जाइए। और आप उस प्रैक्टिकल में देखो दोस्तों, डेमो ये होता है कि एक टीचर आपके सामने आईसी लगा दे तो आपको लगेगा हाँ ये पढ़ाने लायक है। डेमो में ये होता है कि टीचर कुछ एक डायग्राम में समझा देगा, आपको लगेगा हाँ समझ में आ गया, पढ़ाने लायक है। पर हमारा डेमो बिल्कुल अलग है, हमारा डेमो डेमो है ही नहीं, हमारी पूरी क्लास है। हम उन चार दिनों में आपके टोटल कंपोनेंट थर्मिस्टर को ढूंढना बिना सर्किट डायग्राम से पाँच मिनट के अंदर आप पूरे बोर्ड के थर्मिस्टर ढूंढ के दिखा सकते हैं किसी भी बिना डायग्राम के, तो ये क्लियर करवा देंगे। सारे कंपोनेंट की टेस्टिंग, काला काला क्या होता है, कैपेसिटर की रजिस्टर, ये आपके क्लियर करवा देंगे। और उसके साथ वो भी प्रो लेवल पे, वो भी अपडेट फाइव जी सेटों में। दूसरी बात दोस्तों, हमारा तो जियो के सेटों से कोई कंपोनेंट से हम बात ही नहीं करते, हम तो अपडेट मोबाइल में रहना ज़्यादा पसंद करते हैं, तो हम ज़्यादातर उसी में ही काम करते हैं। सो अगर हम बात करें इसके बाद कि हम आपको कंपोनेंट क्लियर करा देंगे, हम आपको आईसो के पैड लाइन गिनना उसको और डाटा शीट बनाना ये क्लियर करा देंगे इन चार दिनों के अंदर। और आपसे पावर आईसी लगवा के सेट चालू करवाएंगे, प्लस आपसे सी सीपीयू लगवा के सेट चालू करवाएंगे, भले ही आपने ज़िंदगी में एसएमडी छुई है या नहीं छुई है। सो ये हमारा कोर्स का कंटेंट होगा। तो चलिए आइए शुरू। अगर आपको पढ़ना है तो अभी भी हमारे पास दो चार सीट बची हुई है इस महीने की, में भी दो या तीन। सो आप उसके लिए एमडी सर और हमारे नीचे दिए हमारी कॉलिंग टीम को कॉल लगा सकते हैं। और दोस्तों हमारी कॉल लगाने का कोई टाइम नहीं है, रात सुबह ग्यारह से रात के ग्यारह बजे एनी टाइम कॉल लगाइए और हमको व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा, तो कॉल लगा के ही बात कीजिएगा। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर, और दोस्तों एक और चीज़ मैं कहना चाहता हूँ, अगर आप हमें लाइव देखना चाहते हैं तो फेसबुक में लाइव देखिए। अभी हमारी एमएमसी की क्लासेस चल रही हैं जिसको अटेंड कर रहे हैं।
जिसको अटेंड कर रहे हैं मिलन सर, और आप उनकी क्लासेस अटेंड कीजिए, देखिए लाइव की किस तरह से स्टूडेंट का जोश है, कैसे उनको प्रैक्टिकल दिया जा रहा है। दोस्तों क्योंकि हमारे यहाँ एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, सात दिन लगातार ब्लैक पेस्टेड पे काम कराया जाता है, जिससे जब बच्चा यहाँ से निकलेगा तो कन्फर्म पक्का परफेक्ट होकर निकलेगा, क्योंकि हम आपका जोश बढ़ाएंगे, कॉन्फिडेंस बढ़ाएंगे, और कॉन्फिडेंस तभी बढ़ता है जब आपका नॉलेज बढ़ेगा। चलिए आइए अब बात करते हैं इस तरह के सर्किट में जहाँ पे ट्रांजिस्टर के थ्रू चार्जिंग आईसी को बनाया गया है। और दोस्तों देखा जाए तो ये मॉसफेट क्यों नहीं है, मैं इसको मॉसफेट इसलिए नहीं कहूँगा क्योंकि मॉसफेट के अंदर ड्रेन और सोर्स और गेट होता है, जैसे कि अभी आपने मेरे हाल ही के वीडियो में देखा होगा, यहाँ पर बी सी ई मतलब बेस कलेक्टर एमीटर का यूज़ किया गया है। सो यहाँ पर आप देखिएगा एक डबल आपको ट्रांजिस्टर यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे, दो ट्रांजिस्टर है क्योंकि दो दो सी सी, दो सौ, दो दो वी बी, दो दो ई है। हालांकि सी बहुत ज़्यादा है क्योंकि इसके पिनें बहुत सारी बना दी गई हैं। तो ये यहाँ पर अगर मैं फ़िलहाल इन दो मॉसफेट की बात करूँ तो शुरुआत करूँगा इसको समझाने के लिए, पर इसका थोड़ा बेस क्रिएट कर देता हूँ। सो दोस्तों ये जो ट्रांजिस्टर है, सॉरी मैंने मॉसफेट बोला, ये जो ट्रांजिस्टर है, ये वाला ट्रांजिस्टर अगर मैं बात करूँगा पी चैनल का ट्रांजिस्टर है, ठीक है। और दोस्तों ये जो ट्रांजिस्टर है ये एन चैनल, सॉरी अब <laughs> मैं देखिए मैं फिर से मॉसफेट पे चला गया। दोस्तों ये जो ट्रांजिस्टर है ये पी पी टाइप का ट्रांजिस्टर है, और ये जो ट्रांजिस्टर है ये एन टाइप का ट्रांजिस्टर है। तो पी टाइप का और एन टाइप के ट्रांजिस्टर है। सो बेसिकली आपने देखा होगा ट्रांजिस्टर भी दो प्रकार के होते हैं, पी और एन टाइप के। सो आप, आप अगर समझना चाहते हैं तो मैं ट्रांजिस्टर की टेस्टिंग के साथ इसका एक वीडियो बना दूंगा, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। सो आप ये सोचेंगे कि दोस्तों एक ट्रांजिस्टर ख़राब हो गया तो क्या बाकी चल जाएंगे? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इस सर्किट को बनाया गया है, बहुत सोच समझ कर बनाया गया है, महंगे डिवाइसों में भी ये सर्किट डाला गया है। अगर आप ये सर्किट को समझेंगे और तो अगर आप इसको बाईपास करेंगे, मतलब ये ट्रांजिस्टर हटा के अगर बाईपास भी कर देते हैं तो आपके महंगे डिवाइस ख़राब हो सकते हैं, डेड हो सकते हैं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं बिल्कुल स्टार्टिंग से। तो स्टार्टिंग से शुरू करूंगा दोस्तों। सबसे पहले आप शुरू करते हैं, आप देखिएगा जैसे आप चार्जर लगाते हैं यहाँ पे प्लस फाइव वोल्टेज बी बस बनता है, ठीक है, ये वोल्टेज बनते हैं। तो आप देखिए उनके प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर डायोड लगाए गए हैं, दो डायोड लगाए गए हैं। अच्छा, एक डायोड के साथ एक सर्किट भी जो, जोड़ा गया है कि अगर मान लीजिए ज़रूरत से ज़्यादा यहाँ पे वोल्टेज आया और ये प्रोटेक्ट नहीं कर पाया अतिरिक्त वोल्टेज को भेजने के लिए, तो यहाँ पर आपको एक सर्किट बनाया गया है जिसको ई ओ एस सर्किट बोला गया है, जिसको हम आ, बोल सकते हैं इलेक्ट्रिकल ओवर स्ट्रेस, मतलब ज़्यादा करंट आने पर इसको हटा देगा ये बेसिकली। तो ये सर्किट यहाँ पर बनाया गया है। अब बात करेंगे यहाँ पर बीबस जैसे यहाँ पर एंटर होता है तो यहाँ पर दो प्रोटेक्शन डायोड यहाँ पर लगाए गए हैं, जो कि आपको पता है कि प्रोटेक्ट करने के लिए होते हैं। अगर अतिरिक्त करंट, जिसको ओ सी पी प्रोटेक्शन कहते हैं, ओ सी पी बोलते हैं, जिसको ओवर करंट प्रोटेक्शन, ज़्यादा करंट आने पर ये अपने अतिरिक्त करंट को ग्राउंड कर देते हैं। सो यहाँ पर वीबस एंटर करेगा। तो दोस्तों वीबस सबसे पहले एंटर करता है आपके यहाँ से, अगर मैं डायरेक्ट बताऊँ तो देखिए सबसे पहले इस आपकी चार्जिंग आईसी पर ई पर एंटर कर रहा है, सो एमीटर पर आपको एंटर कर रहा है, ठीक है। तो क्योंकि ये पी चैनल का है, आप ध्यान रखिएगा ये पी चैनल का है, तो यहाँ पर बेस, यहाँ पर जो बेस है वो ई के रिस्पेक्टिव लो होना चाहिए तो जाके ये कलेक्टर पे वोल्टेज बनाएगा, ये बात दिमाग में रखना। तो आप देखिएगा तो ई पर बेसिकली आपको यहाँ पर डायरेक्ट पाँच वोल्ट एंटर मिल रहे हैं, ठीक है। तो पहला पॉइंट ये आपने चेक कर लेना है यहाँ पर कि यहाँ पर ई तक आपको पाँच से ऊपर वोल्ट मिलने चाहिए चार्जर लगाकर, ठीक है। दूसरा कि यही वाला अब लाइन आगे भी जा रहा है जिसमें एक आर वन और एक ये are to जो कि ग्राउंड के साथ लगा हुआ है, ये आपको देखने को मिलेगा ग्राउंड के साथ, क्योंकि इसको वोल्टेज डिवाइडर रजिस्टर कहा गया है और ये वी सी डी टी मतलब वोल्टेज चार्ज डिडक्शन सप्लाई पे गया है। ये एक तरह का ऐसी फिक्शन सप्लाई है जहां ये कुछ वोल्टेज सेंस के लिए चाहती है कि चार्जर लगाओ, मुझे कुछ वोल्टेज सेंस के लिए दे दो। अगर वो दोगे तो वो चार्ज होने देगी, नहीं तो वो चार्जिंग का एरर शो कर देगी। तो यहाँ पर आप तकरीबन मान के चलो पॉइंट फाइव वोल्टेज मिलकर बनता है अगर इन दो के साथ हम आर वन are to का फॉर्मूला लगाएं, जिसको हम वोल्टेज डिवाइडर सर्किट कहते हैं। उसका भी एक डेडिकेट वीडियो मैं अभी बनाने वाला हूँ, तो आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी बात होगी। अब इसके बाद में आप देखिए तो यहाँ पर आप दूसरे नंबर पर इस रजिस्टर इस रजिस्टर के पास ये जो आर टू वन जीरो थ्री है, यहाँ पर आपको चेक करना है चार्जर लगाकर यहाँ पर वोल्टेज बन रहा है कि नहीं बन रहा है, नंबर दो, ठीक है। आप तीसरे नंबर पे आ जाते हैं। तीसरे नंबर पे देखिए दोस्तों, यहाँ पर भी एक रजिस्टर यूज़ किया गया है और ये देखिए दो रजिस्टर यहाँ पर यूज़ किए गए हैं और ये रजिस्टर जा रहे हैं चार्जिंग एलडीओ पर। सो बेसिकली चार्जिंग एलडीओ पे भी आप चार्ज लगा के देखेंगे तो एक टू पॉइंट एट वोल्टेज की सप्लाई बननी चाहिए। तो आपको यहाँ पर तीसरे नंबर पे ये वो सप्लाई चेक करनी है और ये सप्लाई आप अगर बन रही है तो आप ये आईसी के अंदर भी चेक कीजिएगा कि आईसी के अंदर पैड तक ये सप्लाई जा रही है कि नहीं जा रही है, जो कि आपके मेन पावर में होगी वो सिक्स थ्री भले टू एट वी हो या six three five seven C R V हो या एम आर वी हो, जो भी सप्लाई हो तो आपको ये चेक करनी पड़ेगी आईसी के अंदर जा रही है कि नहीं जा रही है, ठीक है। अब इसके बाद ये हो गया तीसरे नंबर का पॉइंट। इसके बाद आप देखिए दोस्तों, इतना फोटो खींच लीजिए ताकि मैं जब इसको अभी मिटाने वाला हूं तो इतना फोटो खींच सकते हैं, पहला दूसरा और तीसरा नंबर का। आई होप कि आपने ये फोटो खींच लिया होगा। अब मैं बात करूंगा अब ऊपर क्या हो रहा है, आप ध्यान दीजिएगा। देखिए सो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि जैसे ही यहाँ पर आपका पॉइंट फाइव बन जाएगा, आपके पावर को एक चार्जिंग सेंस सप्लाई मिल जाएगी और जैसे यहाँ पर एलडीओ सेंस सप्लाई भी मिल जाएगी, ठीक है, टू पॉइंट एट, ठीक है, पहला यहाँ पे पाँच वोल्ट, ठीक है, दूसरा यहाँ पर पॉइंट फाइव वोल्ट, हाँ, तीसरा यहाँ पर पॉइंट एट वोल्ट। अब आप देखिएगा कि एक रजिस्टर, एक हाई वैल्यू टू के के रजिस्टर के साथ में आपके ट्रांजिस्टर के बेस पर बेस पर आपको यहाँ पर वोल्टेज भेजा जा रहा है जो भी तकरीबन 2.8 वोल्ट के बराबर होगा, जो कि EOS control पे भी जा रहा है। तो आप देखो EOS control पे जा रहा है या आ रहा है तो ये अभी बाद में पता चल जाएगा। सो ये है electric electric over stress control. So ये सिर्फ प्रोटेक्शन के लिए काम करता है और ये इसलिए काम करेगा दोस्तों, अगर यहाँ पर ज़्यादा वोल्टेज आया और बेस पर ज़्यादा वोल्टेज बनेंगे, क्योंकि एन चैनल है, यहाँ बेस क्या होना चाहिए, हाई होना चाहिए। अगर यहाँ पे बेस ज़्यादा हाई हुआ तो ये क्या करेगा, इस ट्रांजिस्टर को ऑफ कर देगा। और अगर ये दोस्तों ये ट्रांजिस्टर ऑफ हो गया, देखो ये दो कंडीशन पे काम करता है, आप ध्यान रखिएगा। ए, अगर ये ऑफ रहा तो ये इसके कलेक्टर, इसके कलेक्टर और इसके बेस के बीच में आपको एक बूस्ट वोल्टेज देखने को मिलेंगे जो कि 8 वोल्टेज है। ध्यान रखिएगा, इसको आप प्रैक्टिकली चेक कर सकते हैं। दोनों की लाइनें आपस में बीट भी करेंगी, इसके आ, लाइन पे चार्जर लगा के 8 वोल्टेज मिलेंगे। अगर ये ऑफ रहा तो, अगर आप चार्जर लगाते हैं अगर ये ऑफ रहा तो, या किसी ने हटा दिया है, ख़राब हो गया। अगर ये ऑन रहेगा तो क्या करेगा कि आपको यही पता है कि जैसे ही बेस पे हाई आएगा तो ये अपने यहाँ पर यहाँ, और ये जो वोल्टेज ड्राइव है दोस्तों, वोल्टेज ड्राइव क्या करता है, आईसी खुद एक वोल्टेज बनाती है। जैसे ही उसको यहाँ पर वीसीडीटी और चार्जिंग एलडीओ बनता है तो वैसे ही एक आईसी वोल्टेज ड्राइव वोल्टेज बनाती है। दोस्तों ये बनेगा लगभग 2.5 या उससे कम। तो आप देखिए, आप नोटिस करेंगे तो बेस पर यहाँ पर ज़्यादा आपका वोल्टेज बनेगा रिस्पेक्टिव टू ई, क्योंकि एन चैनल है और ये हाई होना चाहिए। सो जैसे ही यहाँ पर ये हाई हो जाएगा, आप नोटिस करो जैसे ही यहाँ पर ये हाई हो जाएगा और हाई होने के बाद में ये यहाँ पे कलेक्टर पे वोल्टेज को स्विच कर देगा और ये 8 वोल्टेज की जगह पर यहाँ पर कलेक्टर पे जैसे ही चार्जर लगाएंगे यहाँ पे 4.5 वोल्टेज आ जाएगा। मैं इसको क्लीन कर देता हूँ, आप फिर से देखिए इसको। जैसे ही आप चार्जर लगाएंगे यहाँ पर आपको तकरीबन 2.8 वोल्टेज समथिंग बनेंगे और ये आपको यहाँ पे एरो इधर दिया हुआ है, जबकि ये एरो पावर से आएगा। सो यहाँ पर ये आपको 2.5 समथिंग वोल्टेज ड्राइव करके देगा। तो आप देखिए ये इसके रिस्पेक्टिव हाई है, तो यहाँ पर ये आपके 4.5 वोल्टेज जनरेट करेगा और जो आपको यहाँ पर ये बेस पर मिल जाएगा। आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो कि एमीटर है इस पर आप ऑलरेडी 5 वोल्ट इन कर रहे हैं और मैंने क्या कहा था, ये एक पी चैनल है और यहाँ पर ये बेस एमीटर के रिस्पेक्टिव लो होना चाहिए। तो जैसे ही देखिए यहाँ पर 4.5 है और यहाँ पर 5 है, क्योंकि ये ऑन हो रहा है, ये ट्रांजिस्टर ऑन हो रहा है और इसलिए यहाँ पर ये ट्रांजिस्टर भी ऑन हो जाएगा और कलेक्टर पर आपको एक 4.2 वोल्टेज ड्राइव कराएगा और ये वोल्टेज नीचे जाएंगे जो कि बी बैट को मिलेंगे। ठीक है, इतना समझ में आया। मान लीजिए अगर अब ये ट्रांजिस्टर ख़राब है या ये रजिस्टर निकल गया तो यहाँ पर आपको 4.5 वोल्टेज की जगह पे 8 वोल्टेज देखने को मिलेगा। तब यहाँ पर 8 वोल्टेज बनेंगे और तब ये चैनल, ये जो पी आपका टाइप है ट्रांजिस्टर, ये स्विचिंग नहीं करेगा क्योंकि बेस पर ज़्यादा वोल्टेज है एमीटर के रिस्पेक्टिव। ठीक है, तो अब जैसे ही अब जैसे ही यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जैसे ही यहाँ पर 4.2, जैसे ही यहाँ पर 4.2 वोल्टेज बनेंगे तो एक यहाँ पर आप देखिए चार्जिंग सेंस रजिस्टर, यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है आर सेंस, यहाँ पर रजिस्टर लगाया गया है। तो इस रजिस्टर के, इस रजिस्टर से यहाँ पर आपको 4.2 वोल्टेज तो मिल जाएंगे, पर इस रजिस्टर के थ्रू दो लाइनें सेंस के लिए पावर आईसी के अंदर जाएंगी और ये पावर आईसी बेसिकली यहाँ पर जाएंगी। तो यहाँ पर जिसको हम I sense कहते हैं और बैट सेंस कहते हैं। अगर ये और ये यहाँ पर सेंस पैड की लाइन से जा रही है, मतलब ये इंटरनली ब्रेक हो सकती है, इस पर बाहरी कोई कॉम्पोनेंट नहीं लगा, जैसे एक रजिस्टर यहाँ पर वीसीडी की लाइन पर लगा होता है, ठीक है। अगर मान लीजिए ये लाइन बीच में से कट गई तो फेक चार्जिंग आ जाएगा, और मान लीजिए ये लाइन कट गई तो बेसिकली बैटरी डिटेक्ट नहीं करेगा। तो दोस्तों यही वाला जो चैप्टर है मैंने बहुत अच्छे से अपनी बुक में भी एक्सप्लेन किया है, हिंदी और इंग्लिश में। अगर आपको मेरी बुक परचेस करना है तो मेरी बुक भी परचेस कर सकते हैं, हुँ? जितने रुपए की टी शर्ट है उतने रुपए की परचेस कर सकते हैं। सो आप सोचिए कि इतने रुपए तो आप दिन में ऐसे वेस्ट कर देते हैं, अगर एक बुक ले लेंगे क्या पता दो परसेंट ही नॉलेज बढ़ जाए। नॉलेज क्या क्या है। सो आप देखिए यहाँ पर I sense और बैट सेंस या बैटरी सेंस, मतलब बैटरी को सेंस करने की सप्लाई और फेक्स, मतलब यहाँ पर हमारा फेक चार्जिंग बन जाएगा अगर ये हमारा एम्पियर सेंस नहीं करेगा तब। और यहाँ पर 4.2 वोल्टेज हमें ड्राइव होते रहेंगे जब जब ये हमारा ये ऑन होगा और ये ऑन होगा। एक बात ध्यान रखिएगा, दोनों ऑन होने पर इसका जो बेस है ये हाई होना चाहिए और इसका जो बेस है ये लो होना चाहिए, तो तब जाके ये सप्लाई आउटपुट में बनेगी, ठीक है। और प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर मैं बता दूं कि क्या डाला गया है, तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे EOS control. तो दोस्तों अगर मान लीजिए ऐसा होता है, दिखा देता हूँ, मान लीजिए अगर ऐसा होता है कि आप किसी एक ऐसे चार्जर को इंसर्ट करते हैं जो कि ज़्यादा एम्पियर का है या आप ज़्यादा आप कंपनी से एक हट के चार्जर यूज़ कर रहे हैं, तो हो सकता है कि उससे आपके फ़ोन का सर्किट डैमेज हो। सो इसलिए इन्होंने एक ओ electrical over stress control circuit यहाँ पे डाला गया है। ये क्या करेगा, अगर मान लीजिए यहाँ से इसको जनरली ज़्यादा वोल्टेज मिला, जैसे सपोज साढ़े चार वोल्टेज आ गया, या यहाँ से इसको जितना भी वोल्टेज आता है ये डायोड इसको अतिरिक्त वोल्टेज को ऑब्वियस है बाहर करेगा, तो आ, ये जहाँ पर अगर कितना भी वोल्टेज फेंकता है तो यहाँ पर भी ये डिवाइडर रजिस्टर का यूज़ किया गया, मतलब जितना भी आएगा ये इसका यहाँ पर हाफ हो जाएगा, आप समझ रहे हैं, और ये इतना हाफ हो जाएगा। तो दोस्तों ये जब हाफ होगा, बेसिकली हाफ हो जाने के बाद में इसके बेस पर चले जाएगा, और ये भी आपका एक आपका एन पी एन ट्रांजिस्टर है, तो यहाँ पर भी बेस हाई होना चाहिए। तो जैसे ही बेस हाई होगा, आप देख रहे हैं एमीटर यहाँ पर और रिस्पेक्टिव टू बेस यहाँ पर लो किया गया है, तो आपके ई एस कंट्रोल को ये वोल्टेज ड्राइव कर दिया जाएगा। सो ई एस कंट्रोल क्या करेगा दोस्तों, यहाँ पर इससे यहाँ पर सप्लाई को ड्राइव करेगा, तो ई एस कंट्रोल इस हाई वोल्टेज को ये सप्लाई पर ड्राइव करके इस ट्रांजिस्टर को ऑफ करेगा। अगर ये जैसे ई एस कंट्रोल इससे इसलिए जुड़ा हुआ है, अगर ये इस ट्रांजिस्टर को ऑफ करा दिया तो क्या होगा, ये ट्रांजिस्टर ऑफ हो गया तो गेम खत्म हो गया। आप चार्जर लगाएंगे तो बैटरी पे वोल्टेज बनेंगे ही नहीं, क्योंकि जब तक ये ट्रांजिस्टर ऑन नहीं होगा वो इसकी स्विचिंग नहीं कराएगा और ये ट्रांजिस्टर ही आउटपुट देता है। सो ये ट्रांजिस्टर ऑन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए आपके बैटरी पे वोल्टेज नहीं बनेंगे। और आपके बैटरी पे वोल्टेज अगर, क्योंकि ये वोल्टेज बन गए तो आपकी आईसियाँ डैमेज हो सकती हैं, एक्सपेंसिव मोबाइल हो सकता है, आप हर समय जंपर या डायोड लगा के काम नहीं कर सकते हैं, एक बार ध्यान रखिएगा, ठीक है। सो दोस्तों ये सर्किट जो मैंने आपको बताया, अगर मैं यहाँ पर बोर्नियो से दिखाऊं तो देखिए इस तरह से ये आईसी यहाँ पर दिखाई देती है, जैसे आठ लेग की आईसी आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। ये मैंने एक हॉट नाइन का सर्किट ओपन किया हुआ है तो आठ लेग की। तो दोस्तों ये जो सर्किट मैंने आपको बताया, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कैसा लगा। एक बार मैं पॉइंट बता देता हूँ कि कहाँ कहाँ कितने वोल्टेज चेक करना है, सो आप इसको ज़रूर नोट कर लीजिएगा, ठीक है। पॉइंट नंबर वन, यहाँ पर इस डायोड पे आपने पाँच वोल्ट चेक करना है। पॉइंट नंबर टू, यहाँ पर आपको पॉइंट फाइव वोल्टेज चेक करना है। पॉइंट नंबर थ्री, यहाँ पर टू पॉइंट एट वोल्टेज चेक करना है। पॉइंट नंबर फोर, ये वाले बेस पर आपको करीबन टू पॉइंट फाइव से ऊपर जैसे टू पॉइंट एट वोल्टेज चेक करना है और इस एमीटर पे टू पॉइंट फाइव समथिंग कुछ वोल्टेज आना चाहिए। यहाँ पर अगर ये ऑन नहीं होता है चार्जर, अगर मान लो चार्जर लगाते हैं और ये ऑन नहीं हो रहा है तो यहाँ पर आठ बनना चाहिए, और अगर ये ऑन हो जाता है तो यहाँ पर समथिंग फोर पॉइंट फाइव बनना चाहिए और यहाँ पर आपके पाँच वोल्ट बनने चाहिए। अब यहाँ पर अगर 4.5 बने तो ये ट्रांजिस्टर सही रहेगा, तो यहाँ पर 4.2 वोल्टेज रिस्पेक्टिव बना देगा और ये यहाँ पर चले जाना चाहिए। और आपने ये पैड सेंस लाइन कैसे चेक करेंगे, तो भाई इसके ज़्यादा अगर आपको सीखना है तो इंस्टीट्यूट में आइए, हम आपके हाथों से आईसी निकलवा कर चालू हैंडसेट से पैड लाइन सेंस कर, चेक करवा के वापस आईसी लगवा के चालू नहीं करेंगे तो मेरा नाम बदल देना, Devratn Agrawal. सो दोस्तों आ, कैसा लगा ये सर्किट बताएगा ज़रूर, और आशा करता हूँ ऐसे सर्किट और भी लाऊंगा। Thank you very much. एक लाइव से थर्मिस्टर अभी तक कोई यूट्यूब में नहीं बताया होगा।
क्या नाम है आपका?
संतोष।
अभी आप क्या करने वाले हैं?
उसका सीपीयू निकल रहा हूँ।
कौन सा फ़ोन है ये?
M I Y Y one.
Y one है ये। जी। तो अभी आप इसका सीपीयू निकालने वाले हैं।
सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट। Thank you दोस्तों।